तीन घंटे की फिल्म को जब हम पर्दे पर देखते हैं तो ये भूल जाते हैं कि उन तीन घंटों के पीछे महीनों, कभी-कभी सालों की मेहनत होती है। आमतौर पर एक फिल्म की सफलता का श्रेय निर्देशक को या कलाकारों को या लेखक को दे दिया जाता है, लेकिन ये एक टीम वर्क है। कोई भी कहीं भी कमतर रहा तो उसका असर फिल्म पर पड़ता ही है। और पर्दे पर जितना कमाल लेखक, कलाकारों या निर्देशक का होता है, उतना ही कंट्रीब्यूशन Cinematographer का भी है, क्योंकि वही एक director के विजन को पर्दे पर साकार करता है। कोई शॉट किस तरह शूट किया जाए कि ठीक वही प्रभाव पैदा हो जैसा निर्देशक चाहता है, ये जिम्मेदारी होती है Cinematographer की। मगर हम कितने Cinematographers के नाम जानते हैं? उनकी ज़िंदगी और स्ट्रगल की बात तो बहुत दूर की है। Cinematographer, जिसे एक समय में director ऑफ फोटोग्राफी कहा जाता था, वो अगर अपने काम में परफेक्ट है तो निर्देशक का आधा काम हल्का हो जाता है। और इसका एक उदाहरण है rajkapoor की फिल्म barsat. शुरुआत में barsat के Cinematographer थे वी एन रेड्डी। फिल्म की शूटिंग शुरू हो गई थी, मगर rajkapoor अपनी फिल्म में वाइड एंगल लेंस से एक ख़ास तरह का इफेक्ट चाहते थे, मगर वी एन रेड्डी उस कॉन्सेप्ट से सहमत नहीं हुए और उन्होंने वो फिल्म छोड़ दी। तब rajkapoor ने एक 25 साल के नौजवान की काबिलियत पर भरोसा किया और इस तरह barsat के नए Cinematographer बने Jal Mistry. इस वीडियो में Jal Mistry और उनके बड़े भाई Fali Mistry के बारे में जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह के वीडियोस आप आगे भी देखते रहें। Jal Mistry और उनके बड़े भाई Fali Mistry का अपने दौर में बहुत नाम था। इन दोनों भाइयों ने भारतीय फिल्मों की सिनेमेटोग्राफी में अहम भूमिका निभाई और क्योंकि भारतीय सिनेमा की शुरुआत ही विदेशी फिल्मों से प्रभावित होकर हुई थी तो कैमरा डिपार्टमेंट भी इस असर से अछूता नहीं रहा। इन दोनों भाइयों पर भी अमेरिकन और यूरोपियन फिल्मों और Photographers का बहुत असर था। ये दोनों लाइट और डार्कनेस के काल्पनिक प्रभाव के लिए जाने जाते हैं। यूं तो दोनों ने अलग-अलग फिल्मों के लिए काम किया, मगर दोनों का स्टाइल काफ़ी हद तक मिलता-जुलता था। फिर भी दोनों की अपनी अलग-अलग खासियत थी। Fali Mistry ने लो शैडो बैकलाइटिंग में जिस तरह से कलाकारों को दिखाया वो कमाल का था, बिल्कुल हॉलीवुड स्टाइल का। Fali Mistry वही Cinematographer थे जिनसे वी के मूर्ति जैसे Cinematographer ने प्रेरणा पाई, जो अपने लाइट एंड शेड के इफेक्ट के लिए जाने जाते हैं। Fali Mistry को दो बार बेस्ट Cinematographer के अवार्ड से नवाजा गया, एक बार फिल्म guide के लिए और दूसरी बार Fakira के लिए। guide तो एक कल्ट क्लासिक फिल्म है जिसके बारे में आज सभी जानते हैं। उसका एक एक सीन दिल में बस जाता है।
जाहिर है इसमें निर्देशक विजय आनंद का विजन बहुत महत्वपूर्ण था, मगर उसे पर्दे पर उसी तरह साकार किया Fali Mistry ने। एस डी बर्मन और Fali Mistry उनके दो हाथ थे। एक बार किसी ने विजय आनंद से पूछा भी था कि उन्होंने निर्देशन क्यों छोड़ दिया, तो उनका कहना था कि जब एस डी बर्मन की मौत हुई तो उनका एक हाथ चला गया और Fali Mistry की मौत के बाद उनका दूसरा हाथ चला गया। नवकेतन फिल्म्स और विजय आनंद के साथ उनका लंबा एसोसिएशन रहा। उन्होंने प्रेम पुजारी, जॉनी मेरा नाम, Hare Rama Hare Krishna, हीरा पन्ना, देश परदेश जैसी फिल्में की। Fali Mistry का जन्म 1917 में और Jal Mistry का जन्म 1923 में एक पारसी परिवार में हुआ। उनके दादाजी का मुंबई में थिएटर था और वो एक थिएट्रिकल कंपनी भी चलाते थे। उनके पिता धनजी शॉ मिस्त्री का एक बहुत बड़ा घर था जिसमें एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी भी थी, जहां हर सब्जेक्ट की ढेरों किताबें थीं। एक पूरा कमरा सिर्फ और सिर्फ किताबों से भरा होता था। उनके घर पर अमेरिकन Cinematographer और इंटरनेशनल Photographer जैसी इंटरनेशनल मैगजीन्स आया करती थीं। उनके uncle M L Mistry Ilford films के डिस्ट्रीब्यूटर थे, जो उस समय still photography का एक महत्वपूर्ण ब्रांड था। कहा तो ये भी जाता है कि फर्स्ट इंडियन टॉकी आलम आरा के लिए sound equipment M L Mistry ने ही इंपोर्ट किए थे। तो इस तरह के माहौल में परवरिश पाकर Fali Mistry और Jal Mistry का रुझान फोटोग्राफी में होना कोई हैरानी की बात नहीं थी। फिर Fali Mistry को किसी ने विलियमसन कैमरा तोहफे में दिया। उसे पाने के बाद उन्होंने कैमरा की बारीकियां सीखी और जहां कहीं से जो भी जानकारी मिली उन्होंने उसे ठीक से जाना, समझा और सिनेमेटोग्राफी के गुर सीखे। इनमें उन इंटरनेशनल मैगजीन्स का भी अहम रोल रहा जिन्हें वो लगातार पढ़ते रहे। और जब ये फैसला हो गया कि उन्हें इसी फील्ड को अपनाना है तो Fali Mistry ने यूनिवर्सिटी ऑफ साउदर्न कैलिफोर्निया से कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स भी किया। Fali Mistry ने शुरुआत में वाडिया मूवी टोन में बतौर कैमरा अप्रेंटिस काम शुरू किया था। बतौर Cinematographer उनकी पहली फिल्म आई 1942 में माता। लेकिन जब 1945 में नंदलाल जसवंतलाल की फिल्म आम्रपाली आई तो लोगों ने उनके काम की बहुत तारीफ की। 1948 की मेला और 1950 की बाबुल के बाद उसी साल Fali Mistry ने फिल्म निर्माण और निर्देशन में कदम रखा। उनके निर्देशन में बनी जान पहचान, सज़ा और उन्नीस सौ तिरपन में आई अरमान अच्छी चली। इन तीनों फिल्मों में उनके छोटे भाई Jal Mistry ने सिनेमेटोग्राफी की कमान संभाली। लेकिन इस बीच उन्नीस सौ चौवन में आई फिल्म Nagin, प्रदीप कुमार और वैजयंती माला स्टारर इस फिल्म में Fali Mistry की सिनेमेटोग्राफी ने उन्हें एक बेहतरीन Cinematographer का मकाम दिला दिया। इसे उनका उस समय तक का सबसे मुकम्मल, सबसे काबिल काम माना जाता है।
Nagin फिल्म में उनके कैमरा वर्क की बहुत तारीफ हुई, मगर उनका फिल्म निर्माण का शौक अभी तक जारी था। लेकिन 1956 की फिल्म ताज और उन्नीस सौ अट्ठावन की फिल्म चंदन, जिसमें उन्होंने पैसा लगाया था, बुरी तरह फ्लॉप हो गई। तब Fali Mistry ने फिल्म प्रोडक्शन और डायरेक्शन को अलविदा कहा और पूरा ध्यान सिनेमेटोग्राफी पर लगाया। 1965 की guide की रिलीज़ के बाद तो उन्होंने बतौर Cinematographer एक नई ऊंचाई को छुआ और इसके लिए उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड भी दिया गया। Fali Mistry के कैमरा का कमाल देखना हो तो देखिए एक मुसाफिर एक हसीना, neelkamal, हमसाया, मनचली, Fakira और मिस्टर नटवरलाल जैसी फिल्में। उन्नीस सौ उनासी में आई मिस्टर नटवरलाल में साइकेडेलिक लाइटिंग, एक्सट्रीम क्लोजअप्स और कैमरा मूवमेंट देखने लायक हैं। उन्होंने कलर एरा आने के बाद भी अपना ब्लैक एंड व्हाइट फिल्मों वाला हाई कॉन्ट्रास्ट स्टाइल जारी रखा था। Fali Mistry और Jal Mistry दोनों भाई नाइट सीन्स में लो की हाई कंट्रास्ट लाइटिंग से ऐसा कमाल करते थे कि वो सीन एकदम अलग से निकल कर आता था। दोनों भाई कलाकारों के चेहरों के क्लोजअप्स शूट करने के लिए डिफ्यूज़र का इस्तेमाल करते थे, जिससे कलाकारों का ग्लैमर भी बढ़ जाता था। खासकर हीरोइन के फीचर्स उनकी फिल्मों में बहुत अट्रैक्टिव नज़र आते थे और आज भी Cinematographers डिफ्यूज़र का इस्तेमाल करते हैं। और वो कहते हैं ना, आप जैसा सोचते हैं उसी को क्रिएट करते हैं। Jal Mistry के बारे में ऐसा कहा जाता है कि वो एक ड्रीमर थे, बहुत कम बोलते थे और हमेशा अपनी ही दुनिया में खोए रहते थे। उनके बारे में ये भी मशहूर है कि वो कोई ख़ास इफ़ेक्ट क्रिएट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते थे। घंटों इंतज़ार करते थे जब तक कि वो इफ़ेक्ट ना मिल जाए जैसा उन्होंने सोचा था, और इन मायनों में वो एक परफेक्शनिस्ट थे। कमाल की बात यह है कि Jal Mistry स्टैंडर्ड कैमरा इक्विपमेंट्स के साथ बेहतरीन काम करते थे। उन्हीं उपकरणों से उन्होंने ढेरों इनोवेशंस किए जो जल की जाली के नाम से मशहूर थे। वो net, stockings और ऑप्टिकल फिल्टर्स के ज़रिए कलाकारों के लुक को ग्लैमरस बना देते थे और सीन के टोन को सॉफ्ट बनाते थे। वो पहले भारतीय Cinematographer थे जिन्होंने कैमरा पर स्पेशल पेंसिल लाइट माउंट करके नया एक्सपेरिमेंट किया। इसका प्रयोग वो क्लोजअप्स में किरदार की आंखों को और भी चमकदार और असरदार बनाने में करते थे। उन्होंने अपने एक आर्टिकल में कहा था कि जब कोई हीरोइन पहली बार उनके कैमरा के सामने आती थी तो वो एक मिनी लाइट से उसके चेहरे पर अलग-अलग एंगल से रोशनी डालते थे और जब परफेक्ट लाइट और एंगल मिल जाता था तब शूट करते थे। एक बार उन्हें नूतन का क्लोजअप शूट करना था और उस शॉट की लाइटिंग में उन्हें छः घंटे लग गए क्योंकि उन्हें मनचाहा इफेक्ट नहीं मिल पा रहा था। मगर घंटों इंतज़ार के बाद जब उस सीन को स्क्रीन पर देखा गया तो वो वाकई शानदार था।
आजकल तूफान हो या बारिश, सनसेट हो या सनराइज, सब कुछ कंप्यूटर से क्रिएट करना बहुत आसान हो गया है। मगर जब चेतन आनंद नवकेतन की फिल्म आंधियाँ की शूटिंग कर रहे थे तो उन्होंने और Jal Mistry ने तूफान से पहले का सही लाल रंग वाला आसमान पाने के लिए और तूफान के सीक्वेंस को शूट करने के लिए सात दिनों तक इंतज़ार किया था। हालांकि फिल्म ब्लैक एंड वाइट थी, मगर बात थी सही इफ़ेक्ट की। Jal Mistry ने अपने करियर की शुरुआत बम्बई के सीरी साउंड स्टूडियो में बतौर अप्रेंटिस की थी। एक बार की बात है जब Jal Mistry ने बतौर क्लैश कैमरामैन एक फिल्म की शूटिंग पूरी की ही थी। उस दिन वो फेमस सिने लेबोरेटरी में थे, तभी वहां rajkapoor आए और Jal Mistry के रश प्रिंट्स देखने लगे। जैसे जैसे देखते गए वो उन प्रिंट्स से काफ़ी प्रभावित हुए और उन्होंने पूछा कि ये किसका काम है, और जब पता चला कि इतना बेहतरीन काम Jal Mistry ने किया है तो उन्हें बतौर स्वतंत्र Cinematographer अपनी फिल्म barsat के लिए साइन कर लिया। barsat को आउटडोर और इंडोर के मिलन का उत्कृष्ट उदाहरण माना जाता है। कई रोमांटिक और ट्रैजिक सीन्स ऐसे हैं जो दिलो दिमाग पर छाप छोड़ जाते हैं। कई ऐसे आउटडोर सीक्वेंस हैं जिन्हें असल में इंडोर फिल्माया गया था, मगर जब आप फिल्म देखते हैं तो लगता ही नहीं कि उन्हें इंडोर फिल्माया गया होगा। ये कमाल था उनके लो की हाई कॉन्ट्रास्ट लाइटिंग और कैमरा के जादू का, जिसे सभी ने सराहा। आज की पीढ़ी के लिए शायद ये सब समझना उतना आसान नहीं होगा, क्योंकि आज सब कुछ बहुत आसान है और उससे लाख गुना बेहतर इफ़ेक्ट आसानी से दिया जा सकता है। मगर जब शुरुआत हुई थी तब इस तरह के इफ़ेक्ट्स को क्रिएट करना बहुत ही मुश्किल हुआ करता था। Jal Mistry ने अपने भाई की तरह ही कुछ समय के लिए राज खोसला के साथ भागीदारी में फिल्म प्रोडक्शंस में हाथ आजमाया, पर यह सिलसिला बहुत लंबा नहीं चला। जिस तरह Fali Mistry का विजय आनंद और नवकेतन के साथ एक एसोसिएशन था, उसी तरह Jal Mistry की चेतन आनंद के साथ एक अच्छी बॉन्डिंग थी। उन्होंने चेतन आनंद की आखिरी खत और Heer Ranjha जैसी फिल्में शूट की थीं। Jal Mistry को जहां भी मौका मिलता वो कुछ नया करने की कोशिश करते। फिल्म कुदरत में हाई कॉन्ट्रास्ट के साथ उस मूड को दिखाने के लिए उन्होंने लंदन से एक बेहद पतला नाजुक शिफॉन का कपड़ा मंगवाया था और उसका इस्तेमाल फॉग फिल्टर के साथ किया। कुदरत, झील के उस पार, Heer Ranjha और Baharon Ke Sapne, इन फिल्मों के लिए उन्हें फिल्म फेयर के बेस्ट Cinematographer अवार्ड से नवाजा गया। Jal Mistry ने barsat, आंधियाँ, उड़न खटोला, चंपाकली, बम्बई का बाबू, आखिरी खत, बॉम्बे टू गोवा, नसीब जैसी करीब साठ फिल्मों में सिनेमेटोग्राफी की। उनकी आखिरी फिल्म थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई झूठ बोले कौवा काटे। साल दो हज़ार में पंद्रह अप्रैल को Jal Mistry ने इस दुनिया को अलविदा कहा।
जब हम फिल्म देखते हैं तो हर दृश्य को आम ज़िंदगी से जोड़कर देखते हैं, कहानी की तरह। हम शूटिंग की बारीकियों पर ध्यान नहीं देते क्योंकि एक आम दर्शक के पास शायद कैमरामैन की नज़र नहीं होती, मगर इससे Photographer या Cinematographer का सिनेमा में कंट्रीब्यूशन कम नहीं हो जाता। तो अब की बार जब कोई फिल्म देखें, खासकर पुरानी फिल्म, तो हर सीन को ध्यान से देखिएगा और सोचिएगा कि आखिर किसी Cinematographer ने उस सीन को कैसे इतना असरदार बनाया होगा।